आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बिहारी स्टाइल अंडा कड़ी की रेसिपी। आज के इस अंडा कड़ी को मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और मात्र पंद्रह मिनट में ये अंडा कड़ी बनकर तैयार हो जाएगी।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
कढ़ाई में लगभग दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल के उसे अच्छे से गर्म कर लें। चाहें तो आप यहाँ पे रिफाइंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन करी वगैरह का जो स्वाद है ना, वो सरसों तेल पे ज़्यादा अच्छा आता है। तेल यहाँ पे गर्म हो गया है, गैस का आंच धीमा कर दें और दो तेज़पत्ता डाल दें। अब आपको यहाँ पे डालना है दो मीडियम आकार के कटे हुए प्याज। गैस का आंच मीडियम कर दें और इसी के साथ आपको डालना है उबले हुए अंडे। नॉर्मली जब हम अंडा कड़ी बनाते हैं तो अंडे को पहले ही फ्राई करके निकाल लेते हैं। ग्रेवी में जब डालते हैं ना तो क्या होता है कि वो स्वाद नहीं आ पाता है, अंडे थोड़े फीके फीके से लगते हैं। लेकिन इस प्रकार से जब आप प्याज के साथ अंडे को धीमी आंच पे भुनेंगे ना तो उसका स्वाद बहुत ही लाजवाब आएगा। अब आपको करनी है इसकी भुनाई। तो जैसे जैसे प्याज भुनेगा उसी के साथ अंडा भी हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो जब तक अंडे हमारे प्याज के साथ भुन रहे हैं तब तक हम क्या करेंगे कि इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। मसाले में आपको चाहिए होगा यहाँ पे आठ से दस छिली हुई लहसुन की कलियाँ। लगभग एक इंच यहाँ पे मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है। अब आपको यहाँ पे डालना है आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा। दो यहाँ पे मैंने लिया है लौंग। इससे ज़्यादा हम गरम मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आज की इस अंडा कड़ी को बहुत कम मसालों में हम बना के तैयार करेंगे। दो हरी मिर्ची डाल दें और इसी के साथ आपको डालना है दो सूखी लाल मिर्ची। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार भी इसमें डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच साबुत जीरा और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च। इसी के साथ एक मीडियम आकार का मैंने टमाटर लिया है, जिसे मैंने रफली काट के डाला है। अब आप क्या करें कि मसाले को बिल्कुल बारीक पीस लें। तो मैंने यहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप एक दो चम्मच इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मसाला हमारा पीस के तैयार हो गया है। अब हम इसे ढक के रख देंगे ताकि मसाले की खुशबू ना निकले। तो प्याज यहाँ पे हमारा अच्छा सुनहरा हो गया है। अब आपको यहाँ पे डालने हैं कुछ सूखे मसाले। मसाले में आपको चाहिए होगा एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ। धनिया का इस्तेमाल इस अंडा कड़ी में हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। और इसी के साथ आपको डालना है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। ये ज़्यादा तीखा नहीं होता है, अंडा कड़ी का जो कलर है ना वो बहुत अच्छा आता है। अब आप क्या करें कि पिसे हुए मसाले डाल दें। ध्यान रखिएगा कि गैस का आंच बिल्कुल धीमा रखना है और धीमी ही आंच पे इस अंडा कड़ी को आपको शुरू से लास्ट तक बनाना है।
जार में थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला है उसे भी निकाल के डाल दें। टमाटर को पीसने से क्या होता है ना कि ग्रेवी बहुत अच्छी गाढ़ी बन के तैयार होती है। अब आप स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। तो मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। मसालों के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब क्या होगा कि जैसे जैसे मसाला पकेगा, उस मसाले का जो फ्लेवर है ना वो अंडे के अंदर तक बहुत अच्छे से जाएगा, जिसकी वजह से अंडे फीके फीके नहीं लगेंगे और कड़ी का जो स्वाद है वो बहुत लाजवाब आएगा। मतलब बहुत कम मसाले में फटाफट से ये अंडा कड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। अब आप इसे ढक दें और ढक के धीमी आंच पे इसे 12 से 15 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। बीच-बीच में मसाले को खोल के चलाते रहें ताकि मसाला कढ़ाई के तले से जले ना। अगर मसाला कढ़ाई में चिपक रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल दें और मसाले को अच्छे से भुनें, क्योंकि मसाले की भुनाई अच्छे से करना बहुत ज़रूरी है। तो मसाले को भुनते हुए यहाँ पे पूरे 15 मिनट हो गए हैं और ये देखिए मसाले में से तेल निकलना शुरू हो गया है। तो मसाला यहाँ पे हमारा अच्छे से भुन गया है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है पानी। तो मैं यहाँ पे एक कप पानी डाल रही हूँ, बाकी पानी आप अपनी ग्रेवी के अनुसार करी में डाल सकते हैं। तो अब आप इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लें और इसे ढक के धीमी आंच पे दो से तीन मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें। और ये लीजिए हमारी बिहारी स्टाइल अंडा कड़ी बनकर तैयार है, वो भी बहुत ही कम समय में। और अब मैं आपको यहाँ पे ग्रेवी की कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए ग्रेवी हमारी कितनी अच्छी गाढ़ी बनके तैयार हुई है। मतलब ऐसा नहीं है इस कड़ी में कि पानी अलग ग्रेवी अलग। तो बस लास्ट में आप इसमें थोड़ी सी ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिक्स कर लें और ये हमारी अंडा कड़ी तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। आप इस अंडा कड़ी को रोटी, चावल, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो। रेसिपी को बनाने में अगर कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।